हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। काफ़ी अच्छी vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें बीएड वाले, BTC, DElEd, डीएड वाले कैंडिडेट सभी अप्लाई कर सकते हैं। कोई फीस नहीं है। सैलरी इसमें जो है लेवल सिक्स और लेवल एट के अकॉर्डिंग रखी गई है। परमानेंट job रहने वाली है। रामकृष्ण मिशन आश्रम नारायणपुर से vacancy है। टीचर्स के अलावा भी जो है कई अन्य पद हैं जिस पे आवेदन किए जा सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर चल के सारी चीज़ें देखेंगे। आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म जो है ऑनलाइन ही फिल करना होगा। रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट नहीं करना है। कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। राम किशन रामकृष्ण मिशन आश्रम नारायणपुर से vacancy है, ठीक है। यहाँ पर नीचे जो है नवभारत में भी जो है पब्लिश हुई है एडवर्टीजमेंट। एडवर्टीजमेंट एंड गाइडलाइंस, विज्ञापन एवं दिशा निर्देश। एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना है। Other than doctors application form, doctor को छोड़कर अन्य सभी पदों के लिए आवेदन पत्र का प्रारूप आपको यहीं पर मिलेगा। ऑनलाइन ही आप लोगों को फिल करना है, आप लोगों को फिर से बता दिया है, ठीक है। तो सबसे पहले जो शिक्षक का पद है, जिसमें ग्रेजुएशन आपकी 45% अंकों के साथ में डीएड वाले इसमें आवेदन कर सकते हैं, बीएड आपने किया है तो भी आवेदन कर सकते हैं, बीएलएड वाले भी आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। साथ में जो है टेट paper टू आपका क्वालिफाई होना चाहिए। उच्च प्राथमिक स्तर का टेट आपका बिल्कुल क्वालिफाई होना ज़रूरी है। तो शिक्षक के पद में आपने देखा डीएड, बीएड, बीएलएड सभी आवेदन कर सकते हैं। पदों की संख्या सात है, लेवल एट के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी। ये परमानेंट पोस्ट हैं सभी। पीटीआई के पद जो है इसमें ट्वेल्थ के साथ में आपका डीपीएड हो या फिर ग्रेजुएशन के साथ में आपका वीपीएड। इसमें पद की संख्या एक है लेवल एट के अकॉर्डिंग। क्राफ्ट शिक्षक की जो vacancy है तो क्राफ्ट में डिग्री या डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। इसमें भी सैलरी लेवल एट के अकॉर्डिंग और पद की संख्या एक। तो सैलरी जो है आपकी सिक्सटी थाउजेंड, सिक्सटी फाइव थाउजेंड ऐसे बनेगी। सहायक शिक्षक विज्ञान, तो ट्वेल्थ में आपके पास साइंस या मैथ 45% अंकों के साथ में आपने जो है डीएड किया है या फिर DElEd पास की है तो आप सहायक शिक्षक विज्ञान के लिए आवेदन कर सकते हैं। लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी, एक पद है इसमें। छात्रावास अधीक्षक पुरुष के लिए अलग है पद, तीन पद हैं और महिलाओं के लिए एक पद है, ठीक है। दोनों की सैलरी जो है लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग रहने वाली है। क्वालिफिकेशन क्या मांग रहे हैं छात्रावास अधीक्षक के लिए? मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से ग्रेजुएशन होनी चाहिए और कंप्यूटर प्रशिक्षित को अधिमान्यता दी जाएगी।
अधिमान्यता का मतलब क्या है इसमें? कंप्यूटर ज्ञान या प्रशिक्षित अभ्यर्थी को अधिमान्यता दिए जाने का आशय यह है कि प्रश्न पत्र में पूछे गए कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित कुल अंकों के प्रश्न में 50% अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। ठीक है, सेम कंडीशन महिला अधीक्षक के लिए है। तो केवल ग्रेजुएशन और कंप्यूटर, कंप्यूटर में बस नॉलेज, ठीक है, डिप्लोमा डिग्री नहीं मांग रहे हैं, केवल नॉलेज। सहायक शिक्षक का जो पद है इसमें ट्वेल्थ फोर्टी फाइव परसेंट अंकों के साथ में डीएड और DElEd वाले आवेदन कर सकते हैं। टेट paper टू क्वालिफाई आपका हो, सॉरी टेट paper वन आपका क्वालिफाई होना चाहिए, प्राथमिक स्तर का टेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए। ठीक है, इसमें सोलह हैं पद। तबला शिक्षक का पद है तो तबला में डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए, एक पद है, लेवल एट के अकॉर्डिंग सैलरी। जिम्नास्टिक शिक्षक का पद है तो वीपीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं इसमें, या फिर जिम्नास्टिक प्रशिक्षण में डिप्लोमा होना चाहिए, एक पद है। प्रयोगशाला सहायक का जो पद है तो साइंस वाले कैंडिडेट जिन्होंने ट्वेल्थ साइंस या मैथ से किया है, एक पद है, लेवल फोर के अकॉर्डिंग इसमें सैलरी रहेगी। सहायक वर्ग तीन, एक पद है, इसमें भी जो है ट्वेल्थ आपकी होनी चाहिए। डाटा एंट्री ऑपरेटर या प्रोग्रामिंग में एक वर्ष का डिप्लोमा या कोई भी प्रमाण पत्र। कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग में फाइव थाउजेंड की डिप्रेशन प्रति घंटा गति आपकी होनी चाहिए, इसमें भी एक पद है, लेवल फोर के अकॉर्डिंग सैलरी। उसके बाद और भी पद जैसे कि माली का पद है तो इसमें केवल पाँचवीं पास, चतुर्थ श्रेणी नियमित पाँचवीं पास और चौकीदार, ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं पदों की संख्या, माली का एक है, चतुर्थ श्रेणी नियमित का एक चार पद हैं, चतुर्थ श्रेणी आकस्मिकता छः पद हैं, चौकीदार एक है, तीन चौकीदार आकस्मिकता है और रसोईया के चार पद हैं, सभी में पाँचवीं पास। यहाँ पर जो है देखिए विशेषज्ञ चर्म रोग, तो इसमें मास्टर डिग्री वाले संबंधित विषय विशेषज्ञता में स्नातकोत्तर उपाधि अथवा पत्रोपता उपाधि, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातकोत्तर उपाधि अथवा पत्रोपाधि अथवा भारतीय चिकित्सा परिषद से मान्यता प्राप्त हो, साथ में डिग्री या डिप्लोमा का छत्तीसगढ़ या अन्य राज्य के मेडिकल काउंसिल या भारतीय चिकित्सा परिषद में जीवित पंजीयन होना अनिवार्य होगा। सैलरी इसमें जो है वो ढाई लाख प्रति माह होगी, लेवल थर्टीन के अकॉर्डिंग, एक पद है। एमबीबीएस वाले अप्लाई करेंगे सहायक शल्य चिकित्सक के लिए, तो इसमें जो है पचासी हज़ार से लेकर एक लाख तक सैलरी है, तीन पद हैं।
आवेदन केवल ऑनलाइन माध्यम से ही स्वीकार किए जाएंगे। सीधी भर्ती के लिए पात्रता की शर्तें क्या होंगी? तो शर्तें पढ़ना बहुत ज़रूरी है, बिना शर्तें पढ़े जो है आप लोग फॉर्म अप्लाई ना करें। तो यहाँ पर जो है टीचर्स के पद के लिए सहायक शिक्षक, पीटीआई, क्राफ्ट शिक्षक और छात्रावास अधीक्षक, महिला पुरुष दोनों, तबला शिक्षक, सबकी जो है न्यूनतम आयु कितनी है? 21 वर्ष। 21 वर्ष पूरी कर ली हो और 35 वर्ष की आयु पूरी ना की हो, ठीक है। तो 21 से लेकर 35 वर्ष तक के कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे शिक्षक के पद के लिए। तबला शिक्षक, पीटीआई, क्राफ्ट शिक्षक, सहायक शिक्षक, छात्रावास अधीक्षक, महिला अधीक्षिका, सहायक शिक्षक, जिम्नास्टिक शिक्षक और पीटीआई कोच। उसके बाद जो सहायक वर्ग थ्री है, माली चतुर्थ श्रेणी के जो पद हैं, चौकीदार, रसोईया, इसमें उम्र 18 से लेकर 35 वर्ष है। तो ये पूरा ही आप पढ़ेंगे। महत्वपूर्ण जो बात होंगी वो आप लोगों को बता देते हैं। कोई भी अभ्यर्थी जिसने विवाह के लिए नियत की गई न्यूनतम आयु से पूर्व विवाह कर लिया हो तो किसी सेवा या पद के लिए पात्र नहीं होगा। चयन प्रक्रिया होगी लिखित परीक्षा और परिचयात्मक साक्षात्कार होगा और कौशल परीक्षा के आधार पर चयन किया जाएगा। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है, इस पे जो है आगे का जो भी प्रोसेस होगा देखते रहेंगे। सबसे पहले जो है तीन वर्ष के लिए जो है प्रोबेशन पीरियड होगा आपका, ठीक है, तीन वर्ष तक परीक्षा काल रहेगा। यदि कार्य असंतोषजनक पाया जाता है तो नियोक्ता द्वारा परिवीक्षा अवधि अधिकतम एक वर्ष तक की अवधि के लिए ही बढ़ाई जा सकेगी। परिवीक्षा अवधि की कालावधि या बढ़ाई गई अवधि के दौरान या परिवीक्षा अवधि के अंत में यदि विभाग की राय में कोई विशिष्ट अभ्यर्थी अधिकारी बनने के योग्य ना हो तो ऐसे में परिवीक्षाधीन की सेवाएं समाप्त की जा सकती हैं, ठीक है। तो ये सभी में होता ही है टर्म एंड कंडीशन, तो यहाँ पर जो है आपको पढ़ना जरूरी है। अन्य निर्देश में देखें, अभ्यर्थी को छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवासी होना आवश्यक होगा। एप्लीकेशन फॉर्म ही आपका जो है फिल नहीं होगा, जब वहाँ थर्ड स्टेप पूछा जाएगा तो यही है वो थर्ड स्टेप, अभ्यर्थी को छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवासी होना आवश्यक है। नियुक्ति के बाद अभ्यर्थी को एक माह के भीतर संबंधित जिले के पुलिस अधीक्षक कार्यालय से चरित्र सत्यापन करवाकर अनिवार्य रूप से संस्था में जमा करना होगा, ठीक है। तो पूरा मैंने आप लोगों को बता दिया है। ये सीधी भर्ती है राम एग्जाम के थ्रू, रामकृष्ण मिशन आश्रम नारायणपुर छत्तीसगढ़ में तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर जैसे ही आप आते हैं, नव भारत में प्रकाशित हुआ। ये दोबारा से लिंक यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। अगर आप गूगल पे सर्च करना चाहें, खुद से देखना चाहें, विज्ञापन आपको यहाँ दिख ही गया है। अब देख लेते हैं एप्लीकेशन फॉर्म जो कि डॉक्टर को छोड़कर अन्य पदों के लिए है। ये एप्लीकेशन फॉर्म जैसे ही आपने क्लिक किया, पहले निर्देश पढ़ लें, तीन चार लाइन है बस। सबसे पहले इनकी एक लाइन है आवेदित पद का नाम। तो आवेदित पद का नाम जैसे कि आपने टीचर सिलेक्ट कर लिया, टीचर के पद के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं। नेक्स्ट पूछा इसने, क्या आपके पास आवेदित पद हेतु न्यूनतम अर्हताएं हैं? तो आपने जब पूरा नोटिफिकेशन पढ़ लिया है तो आप यस कर देंगे। थर्ड पूछा है, क्या आपके पास छत्तीसगढ़ निवासी प्रमाण पत्र है? तो मैंने आप लोगों को विज्ञापन में बता ही दिया, अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर यस करेंगे। अब ये पूरा हो गया, ठीक है। पर्सनल डेटा आपको पूरा भरना है, स्टेप बाय स्टेप पूरा। शैक्षणिक योग्यताएं भरनी है, क्लिक करते जाएंगे आप यहाँ पर देखते जाएंगे, ठीक है। यहाँ अदर में B.Ed, B S T C, B T C, D El Ed वाले, ठीक है, ऐसे फिल करना है आपको। टेट या सी टेट का प्रमाण पत्र यहाँ पर यस या नो, यहाँ पर तो पूरा आपको भरना है, कोई मिस्टेक नहीं करनी है। बाद में जो है अपना पासपोर्ट फ़ोटो यहाँ पर चूज़ करके अपलोड कर देंगे। पचास के बी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, सिग्नेचर आपका बीस के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बस आपने पूरा फिल कर लिया है, उसके बाद यहाँ पर एग्री कर देंगे और लास्ट में सबमिट कर देंगे, ठीक है। तो ये पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन थी। तो जिन कैंडिडेट के पास छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवास प्रमाण पत्र है तो उनके लिए ये काफ़ी अच्छी जो है vacancy है। कई कैंडिडेट जो कि छत्तीसगढ़ राज्य में रहने लग जाते हैं, बाद में जो है वहाँ का मूल निवास प्रमाण पत्र भी बनवा लेते हैं, उनका घर बन जाता है। तो अगर वो कैंडिडेट आवेदन करना चाहेंगे तो बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर किसी भी राज्य का टेट, किसी भी राज्य का टेट आपका क्वालिफाई है तो आप बिल्कुल आवेदन करेंगे। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट vacancy के साथ।